जानकी की रसोई में आप सभी का स्वागत है। वैसे तो आपने तरह तरह की खीर खाई होंगी, जिसमें से हम ज़्यादातर खाते हैं चावल की खीर, जिसमें फ़ैट तो ज़्यादा होता है, लेकिन आज हम बना रहे हैं low fat high energy से बनी हुई खीर, जिसका नाम है makhana custard kheer, जो कि आपकी हेल्थ के लिए बूस्टर का काम करेगी और 10 मिनट में तैयार हो जाएगी। इसके लिए हमें चाहिए मखाने 25 ग्राम, दूध आधा लीटर, काजू 8 से 10 नग, बादाम 10 से 12 नग, शक्कर अपने स्वाद के अनुसार, घी 2 से 3 चम्मच, इलायची पाउडर आधा छोटा चम्मच और किशमिश जो कि भीगी हुई हो पानी में। इसके अलावा खोपरे का बूरा और कस्टर्ड पाउडर 2 चम्मच। सबसे पहले हम दूध को उबलने के लिए रख देंगे, जो कि कम से कम हमें 10 मिनट के लिए उबालना होगा। एक गैस पर हम दूध उबलने को रख देते हैं, जो कि उबल रहा है। अब साइड से ही हम अपनी दूसरी गैस पर लो फ्लेम में हमने कढ़ाई गर्म होने को रख दी है। इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच घी, 1 से 2 चम्मच घी, ये कम भी कर सकते हैं, आपकी जैसी इच्छा हो। और अब डाल देंगे हम इसमें मखाने। देखिए मखाने बहुत जल्दी से लग जाते हैं, जल जाते हैं, इसलिए हमें लगातार चलाना इसके लिए बहुत ज़रूरी है। और ये सिक भी जल्दी जाते हैं, इसे हमें थोड़ा धीमा और थोड़ा तेज़ आंच पर रखकर इसको एक साइड से सेक कर और फिर इसे दूसरे बोल में ट्रांसफ़र कर देना है। अब इसके बाद हम कस्टर्ड पाउडर को लेंगे और देखिए अभी दूध हमारा थोड़ा सा कम उबला हुआ है, तो हम इसे थोड़ी सी देर के लिए और उबलने देंगे और देखते हैं कि कैसी स्थिति है दूध की। देखिए दूध लगभग होने वाला है, थोड़ा गाढ़ा हो गया है। अब हम इस कस्टर्ड पाउडर में 2 से 3 चम्मच, 3 से 4 चम्मच दूध को डालेंगे, जिससे कि हमारे कस्टर्ड में लम्स ना पड़े और कस्टर्ड आसानी से घुल जाए। अगर हम इसको डायरेक्ट इसमें डाल देते हैं तो इसमें बड़े-बड़े लम्स हो जाते हैं, जिसको निकाल पाना या फोड़ना बहुत मुश्किल पड़ती है। तो इसलिए थोड़ा सा दूध लेकर हम उसे अच्छी तरीके से घोल लेंगे। ये देखिए हमने इसको घोल लिया है, इसमें कोई लम्स भी नहीं है।
और हम इसे घोल कर अब कुछ देर के लिए, ये देखिए घुल गया पूरा, इसमें कोई लम्स भी नहीं है। अगर आप इसमें लम्स आ भी जाएं तो आप आसानी से धीरे-धीरे करके इसको घोल के ठीक कर सकते हैं। और अब इसको एक साइड हम रख देंगे। अब हम दूध में स्वाद के अनुसार शक्कर डालेंगे। यहाँ हमने तीन और चार चम्मच शक्कर का उपयोग किया है, जो कि एक सामान्य खीर के लिए या सामान्य मिठास के लिए काफ़ी होता है। अब हम इसके अंदर custard पाउडर मिक्स करेंगे। Custard पाउडर हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसको धीरे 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 हम इसे हिलाते रहेंगे ताकि custard पाउडर आसानी से दूध के अंदर मिलता हुआ घुलता हुआ चला जाए और धीरे धीरे जो हमारी खीर है वो गाढ़ी भी नहीं होगी एकदम और अच्छी बनेगी। थोड़ी सा क्योंकि समय लगता है custard पाउडर को भी खीर के दूध में थोड़ी सी देर के लिए हमें उसको बॉईल करना पड़ता है। तो यहाँ पर हम धीरे धीरे इस खीर को और बॉईल कर लेंगे। ये देखिए शक्कर हमने पहले से डाल दी है, तो अब हमें बस सिर्फ खाली custard पाउडर ऐड करना था, वो हमने ऐड कर दिया है। ये अभी पतली है, लेकिन अगर आप जैसा चाहें इसको, अगर आपको ज़्यादा गाढ़ा करना हो तो गाढ़ा भी कर सकते हैं, पर थोड़ी पतली हमें अच्छी लगेगी क्योंकि बाद में जब हम इसके अंदर मखाने मिलाएंगे तो मखाने भी दूध को सोख लेंगे, तो हमें ज़्यादा गाढ़ी खीर नहीं करनी है, इसलिए इतना ही खीर का पर्याप्त है। अगर आपको इसमें ज़्यादा भी गाढ़ी खीर करनी हो तो थोड़े से मखाने, पंद्रह से बीस मखाने आप मिक्सर में मिक्स कर लीजिए और फिर इसके अंदर डाल लीजिए। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है हमारे पास कि हम थोड़ा सा ज़्यादा custard पाउडर मिला दें, जो कि आपकी गाढ़ी खीर को थिक कर देगा। अब देखिए इसमें हम मिलाते हैं Dryfruits. ये है किशमिश, जो कि हमने भिगो के रखी थी, पर हमने इसे पहले से डाली है जिससे कि थोड़ी सी और फूल जाएगी बॉईल होने के साथ साथ। अब हम इसमें डालेंगे काजू। मैंने यहाँ पे काजू, एक काजू के दो पीस किए हैं और उन दो, ताकि वो थोड़े से फुल साइज़ में नज़र आए, तो हमने काजू के टुकड़े डाले हैं, उनको हम इसमें डाल देंगे ताकि वो भी अच्छे से बॉईल होने हो जाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे बादाम के को क्रश करके, या क्रश मैं हाथ से कर रही हूँ जिससे कि उसके लच्छे लंबे लंबे हों और देखने में सुंदर लगे। अब हम डालेंगे थोड़ा सा खोपरे का बूरा, खोपरा पाउडर, कोकोनट पाउडर, ये भी आप अपनी इच्छा के अनुसार मिला सकते हैं।
जितने भी Dryfruits हैं वो सब हमारी मर्ज़ी के हिसाब से हम डाल सकते हैं। जितना ज़्यादा आपको अच्छा चाहिए उसमें अगर ज़्यादा Dryfruits डालेंगे तो नेचुरली की खीर का स्वाद तो बड़ा टेस्ट हो, टेस्टी होगा ही। अगर हम इसमें दूध दूध भी ऐड घी अगर हम इसमें और ऐड करते हैं ऊपर से, तब भी इसमें स्वाद और इन्हेंस करेगा उसको। लेकिन हम ज़्यादा इसे फैटी नहीं बनाते हुए हेल्दी बना रहे हैं, इसलिए इसमें कुछ चीज़ें हमने कम डाली हैं। ये देखिए, अब हम इसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं एक बाउल में। हमारी खीर ऑलमोस्ट रेडी है। अब इस खीर को हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे। चाहे तो आप इसे 10 मिनट बाद सर्व भी कर सकते हैं, क्योंकि 10 मिनट बाद जब आप सर्व करेंगे तो मखाने बिल्कुल घुल जाएंगे और आपके मुंह में उसका स्पंजी स्वाद नहीं आएगा, एकदम मुलायम स्वाद हो जाएगा। तो आप, ये मेरी खीर तैयार है। अगर आपको ये खीर अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। And thanks for watching.